Hello students, welcome to Shaivik chemistry classes. आज का वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है और आज हम बात करने वाले हैं कि सिर्फ 15 डेज रह गए हैं सीबीएसई बोर्ड के एग्जाम्स को और हमें किस तरीके से अपना स्टडी प्लान करना है कि हम मैक्सिमम स्कोर कर सकते हैं, राइट। तो चलिए मैं आपको कुछ टिप्स बताती हूँ जिसको फॉलो करके आप मैक्सिमम स्कोर कर सकते हो। टाइम वेस्ट नहीं करते हैं बिल्कुल भी। और वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मेक श्योर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया हो, वीडियो को लाइक और इसे मैक्सिमम टू मैक्सिमम शेयर ज़रूर करें। तो मेरी तरफ से आपके लिए टिप नंबर 1 ये रहेगी कि इस टाइम पे जहां पर हमारे पास बहुत कम टाइम है and only 15 days are left, इस टाइम पर be positive, be confident and believe in yourself. अगर आप अंदर से पॉजिटिव रहोगे कि आप कर सकते हो तो डेफिनेटली आप कर पाओगे। और अगर आप अंदर से ये सोचोगे बहुत टफ है, मैं बिल्कुल भी नहीं कर पाऊंगा, कुछ भी हो जाए मैं कर ही नहीं सकता, तो डेफिनेटली आप नहीं कर पाओगे। क्योंकि ये ह्यूमन साइकोलॉजी होती है कि जो हम सोचते हैं वो हमारे साथ होता है। अगर आप ये सोचोगे कि कर ही नहीं पाऊंगा, कुछ भी हो, बहुत टफ है, अब तक नहीं कर पाया तो अब कैसे करूंगा, ये चीज़ें आप अपने माइंड से बिल्कुल निकाल दीजिए। क्योंकि जब आप अपने आप को अंडर एस्टिमेट कर दोगे तो आप आगे कैसे बढ़ोगे। अपने आप को कॉन्फिडेंट रखो, पॉजिटिव रखो, अपने आप पे विश्वास रखो, आप डेफिनेटली कर पाओगे। सेकेंड टिप मेरी तरफ से आपके लिए रहेगी कि इस वक्त पे हमारे पास बहुत कम टाइम है आगे कुछ करने के लिए, क्योंकि 15 डेज रहते हैं सिर्फ। उस 15 डेज में मेरे लिए आपके सबसे बेस्ट टिप मैं कहूँगी कि इस टाइम पे मैंने काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को ऑब्जर्व किया और मैक्सिमम स्टूडेंट्स क्या करते हैं इस वक्त पे कि वो यूनिट्स उठाते हैं जो कि उन्होंने अभी तक नहीं की है, राइट। एक साल हो चुका है और एक साल में अगर आपने कुछ यूनिट्स सोच समझ के छोड़ी होंगी जो आपको समझ में नहीं आती होंगी, बहुत कॉम्प्लेक्स यूनिट्स होंगी आपके लिए, ठीक है, उस यूनिट्स को अब मत उठाइए, राइट। सिर्फ उस चैप्टर को, क्योंकि it's a time to revise, ठीक है, ये रिवीजन का टाइम है, ये कुछ नया करने का टाइम नहीं है। क्योंकि इस वक्त पर आप नया करोगे, समझने की कोशिश करोगे, आपका माइंड ऑलरेडी बहुत प्रेशर से भरा हुआ है, बहुत ज़्यादा टेंशन है उसमें, और इस वक्त पर आप उस कॉम्प्लेक्स चीज़ों को करके अपने माइंड को और ज़्यादा प्रेशराइज कर रहे हो। तो don't do this. अगर आप ये कर रहे हो तो आप गलती कर रहे हो, ये आप बिल्कुल मत कीजिए, क्योंकि इससे आपका कॉन्फिडेंस डाउन हो जाता है, ठीक है। क्योंकि आप कॉम्प्लेक्स यूनिट्स उठाओगे जो आपको समझ में नहीं आ रही है, बार बार समझने की कोशिश करोगे, उनके क्वेश्चंस ट्राई करोगे, आपसे होंगे नहीं, तो आपका कॉन्फिडेंस लूज हो जाता है। इस वक्त पे आप वो कीजिए जो आपका कॉन्फिडेंस बूस्टअप कर दे, राइट। तो ये टिप ज़रूर फॉलो कीजिएगा, ये बहुत हेल्पफुल रहेगी आपके लिए। थर्ड टिप मेरी आपके लिए ये रहेगी कि इस वक्त पर don't worry about the results. Results के बारे में बिल्कुल भी मत नहीं सोचना है। फैमिली क्या कहेंगे, फ्रेंड्स क्या कहेंगे, आस पड़ोस वाले क्या कहेंगे, कि सबने प्रेशर डाल के रखा है कि 90% ही लेना है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। कर्म करो, फल की इच्छा बिल्कुल मत करो और मैक्सिमम प्रिपेयर करो एग्जाम्स के लिए। ये मत सोचो कि 90% ही ले, इतना स्ट्रेस रखोगे माइंड में तो आप 100% नहीं दे पाओगे, ठीक है। इस वक्त पे आपको रिजल्ट्स के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचना है, स्मार्ट वर्क करना है, हार्ड नहीं, ठीक है। और इसको फॉलो करते जाइए, आप मैक्सिमम स्कोर ज़रूर करोगे, तो रिजल्ट की टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी है, ठीक है। और स्मार्ट वर्क कैसे करना है आपको ये सुनिए। स्मार्ट वर्क आपको प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन अभी तक आपने उठा लिए होंगे, एनालिसिस कर लिया होगा मैक्सिमम, तो उसमें से प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन से आपको एग्जाम पैटर्न तो पता लग ही जाता है, राइट। उसमें सो इजी वाले क्वेश्चंस उठाइए, रिपीट कीजिए क्वेश्चन बार बार और उसको बार बार पढ़िए, बार बार अच्छे से करने की कोशिश कीजिए और वही क्वेश्चन उठाइए जो इजी हो, आपको समझ में आए, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स कॉम्प्लेक्स क्वेश्चंस उठाते हैं, तो कॉम्प्लेक्स क्वेश्चंस को इस वक्त पर टारगेट बिल्कुल मत कीजिए। इस वक्त पर जब आप इजी क्वेश्चंस उठाओगे, आप खुद से सॉल्व करोगे, तो आपको लगेगा कि मुझसे हो रहे हैं क्वेश्चन, तो आप अंदर से अपने आप को कॉन्फिडेंट फील करोगे, राइट। अगर इस वक्त पर आप कॉम्प्लेक्स क्वेश्चंस उठाओगे जो कि आपको समझ में नहीं आ रहे हैं, वो अगेन सेम रिपीट थिंग, आपको फिर से आपका कॉन्फिडेंस लूज हो जाएगा, ठीक है। तो ये गलती आपको नहीं करनी है। Only target the easy questions जो आपको समझ में आते हों और प्रीवियस ईयर्स के हिसाब से वो बार बार रिपीट हो रहे हों, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन जो कि पैटर्न तो सेम ही रहता है, पैटर्न सेम रहेगा, क्वेश्चंस भी लगभग एक ही चीज़ के हिसाब से बार बार आते हैं। अगर प्रीवियस ईयर्स के हिसाब से अगर इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में अगर नरेस्ट इक्वेशन से आता है क्वेश्चन, तो इस साल भी नरेस्ट इक्वेशन से ही आएगा। तो नरेस्ट इक्वेशन के क्वेश्चन मैक्सिमम प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। उस टाइम पर और कुछ मत पढ़िए जो कि एग्जाम में आता ही नहीं है, क्योंकि वो आपके लिए फिलहाल टाइम वेस्ट ही है, ठीक है। फोर्थ टिप मेरी तरफ से आपके लिए ये रहेगी टाइम मैनेजमेंट। इस वक्त पर टाइम को किस तरीके से मैनेज करना है, कितना टाइम कौन से सब्जेक्ट को देना है, कितने आवर्स स्टडी करनी ज़रूरी है इस वक्त पर, ये बात हमें बहुत अच्छे से समझनी होगी, जाननी होगी, ठीक है। तो आप देखिए, मैं एक आपको रूटीन बता देती हूँ, क्योंकि हर एक इंसान अपनी रूटीन के हिसाब से ही चलता है, तो हो सकता है आप ये फॉलो कर सकते हैं तो ज़रूर फॉलो कीजिएगा। कंसिडर कीजिए, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो कि नाइट में स्टडी करना पसंद करते हैं, कुछ स्टूडेंट्स होते हैं जो मॉर्निंग में स्टडी करना पसंद करते हैं, right. Students, I am one of those students जो कि सुबह स्टडी करना पसंद करता है, क्योंकि सुबह हमारा माइंड जो होता है वो बहुत ज़्यादा फ्रेश होता है और सुबह हम ज़्यादा फोकस्ड और कंसंट्रेट होकर स्टडी कर पाते हैं, आसपास कोई शोर नहीं होता, ठीक है। तो उस टाइम पर स्टडी करना हमारे लिए काफ़ी अच्छा होता है, मैक्सिमम लर्न कर सकते हो आप उस वक्त पर। तो सुबह स्टडी करना बेटर है अकॉर्डिंग टू मी, ठीक है। अगर आप नाइट में स्टडी करते हैं तो उस रूटीन को ही फॉलो करें, ठीक है। उस रूटीन को अब मैं नहीं कहूँगी आपको कि उस रूटीन को आप बदलो, क्योंकि ये टाइम वो भी नहीं है, ठीक है। तो अगर कंसिडर आप सुबह 4 बजे उठ रहे हो, ठीक है, और आपको सुबह 4 बजे उठना है, आपको ये पता होना चाहिए कि आपको 4 बजे उठ के पढ़ना क्या है, ठीक है। आप रात को ही टाइम टेबल अपना सेट करके सो कि आपको सुबह ये ये यूनिट्स कवर करनी है, फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, मैथ्स में या बायो में आपको ये यूनिट्स कवर करनी है नेक्स्ट डे। और फिर जैसे जैसे आप सुबह उठकर वो काम करना शुरू करो तो आप उसके ऊपर टिक करते जाओ कि आपने इतनी यूनिट्स पढ़ ली हैं और आप उस टाइम टेबल को कितना फॉलो कर पा रहे हो। एक और मैं इसमें ज़रूरी चीज़ ऐड करना चाहूँगी कि बहुत बार स्टूडेंट्स जो होते हैं, मॉर्निंग में आपको नैप की ज़रूरत बिल्कुल नहीं होती है, गैप की ज़रूरत भी नहीं होती है आपको कि समटाइम्स अगर मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था अपनी कि आप हमेशा हाफ एन आवर की स्टडी के बाद 10 मिनट्स का गैप लीजिए, बट ये चीज़ मॉर्निंग में आपको फॉलो नहीं करनी होती है क्योंकि मॉर्निंग में आपका माइंड फ्रेश होता है, ठीक है। उस वक्त पे हमें इतने गैप की ज़रूरत नहीं होती है। आप 4 to 5 hours की स्टडी आराम से विदाउट एनी गैप कर सकते हो। अगर बीच में आपको ऐसा लगता है कि आप बोर हो रहे हो या फिर आप सब्जेक्ट को पसंद नहीं कर रहे हो, वो सब्जेक्ट पढ़ रहे हो सुबह, ठीक है, तो उस वक्त पे आप 2 या 3 मिनट्स का बीच में गैप लीजिए और उस टाइम में भी 2 to 3 minutes में अगर मोटिवेशनल सॉन्ग सुन सकते हो जिससे आप मोटिवेट फील करो और जिससे आपको ज़्यादा मोटिवेशन मिले, ज़्यादा कंसंट्रेट होके आप फिर पढ़ाई करो, तो उस गैप में जो आपको पसंद हो आप वो करो, ठीक है। तो सुबह अगर 4 बजे उठ रहे हो तो 4 से 5 घंटे यानी 4 to 5 hours आपको कंटिन्यू स्टडी करना है विदाउट एनी गैप। उसको आप स्ट्रेच कर सकते हो कि 15 डेज में आपको एटलीस्ट एक दिन में 12 to 13 hours का स्टडी बहुत ज़रूरी होता है, कि इतना स्टडी आवर्स आपको देना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, जिससे आप पूरी रिवीजन कर सकते हो। अगर इतना स्टडी टाइम नहीं दोगे तो रिवीजन डिफिकल्ट हो जाएगा हमारे लिए, ठीक है। और उस रूटीन को आप फॉलो करो और कंसिडर करो इतना 4 to 5 hours study करने के बाद एक गैप लो, ठीक है, 1 आवर 2 आवर का गैप लो, थोड़ा सा घूम लो, सॉन्ग सुन लो, खाना वाना खा लो उस गैप में, और फिर आप स्टार्ट करो फिर से, क्योंकि उसके बाद आफ्टरनून 2 o'clock तक आप स्टडी करो, 2 के बाद छोड़ दो उसको, क्योंकि 2 to 4 का जो टाइम होता है वो बहुत नींद का टाइम होता है।
उस वक्त पे स्टडी नहीं हो पाती है, I can understand. उस वक्त पे सिर्फ और सिर्फ नींद आती है, और जब आप मॉर्निंग में इतना सारा टाइम स्टडी को दे चुके हो तो उस टाइम पर आपको ज़रूरी नहीं है कि कंटिन्यू बैठना है पढ़ना है, ऐसा नहीं है। आपका माइंड प्रेशराइज नहीं होना चाहिए, आपका माइंड बिल्कुल फ्रेश होना चाहिए जब आप पढ़ते हो, तभी आप कॉन्सेंट्रेट होके स्टडी कर पाते हो, ठीक है। तो 2 to 4 मेरा सजेशन रहेगा, आप पढ़िए, नैप ले लीजिए, ठीक है, ज़्यादा नहीं कहूँगी बट एक नैप लीजिए जिससे आप सेटिस्फाई हो जाओ कि आपने नींद कर ली है, ठीक है। 30 मिनट्स या 40 मिनट्स का गैप ले लो और उसके बाद आप फिर से स्टडी स्टार्ट कर सकते हो। टहल लो, सॉन्ग सुन लो फिर से अगेन, ठीक है, और फिर से एक फ्रेश माइंड वाला फील आएगा आपको, और उसके बाद स्टडी करना फिर से चालू करो। और जब आप स्टडी स्टार्ट करोगे फिर से आप 4 to 5 hours study कर सकते हो, क्योंकि आपने वो गैप दे दिया है अभी। तो इस तरीके से आप अपना रूटीन फॉलो कर सकते हो, जो कि इस वक्त पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। और इस वक्त पे फिफ्थ टिप मेरी आपके लिए रहेगी कि इस वक्त पे हेल्दी फ्रूट्स खाइए, बहुत अच्छी डाइट लीजिए, क्योंकि आप फिट रहेंगे ये तो अच्छे से पॉजिटिव सोचोगे, और हेल्दी रहना बहुत ज़रूरी है इस वक्त पर, ठीक है। हेल्दी नहीं रहोगे तो बहुत गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है, फिर आप अच्छे से पढ़ नहीं पाओगे, आपका माइंड उतने अच्छे से काम नहीं कर पाएगा। तो यही एक सबसे लास्ट अच्छा टिप यही है कि फ्रूट्स खाओ, प्रॉपर डाइट लो। और सबसे इम्पोर्टेंट मैं आपको बताना चाहूंगी, take 7 hours sleep at least. 7 घंटे की नींद ज़रूर लो, ये बहुत ज़रूरी है। इससे कम की स्लीप आप ना रखें। बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं 4 आवर्स सो रहे हैं, सिर्फ 5 आवर्स सो रहे हैं, इतना नहीं करना है आपको, आपको स्मार्ट वर्क करना है। अगर आप 5 आवर्स स्टडी कर रहे हो और उसमें आउटपुट सिर्फ 2 आवर्स का आ रहा है, तो मुझे बताइए आप 3 आवर्स वेस्ट कर रहे हैं या नहीं कर रहे, है ना, कर रहे हो ना। तो वो आपको नहीं करना है, हमें स्मार्ट वर्क करना है। We are smart, तो हमें स्मार्ट वर्क करना है। हम जितना टाइम पे बैठेंगे हम अच्छे से बैठेंगे, कॉन्सेंट्रेटेड होकर बैठेंगे, फोकस होकर बैठेंगे। हमें ज़रूरत ही नहीं है इतने घंटे बैठने की। अफेक्टिव स्टडी करो, ठीक है। बुक लेके बैठने से स्टडी नहीं होती है, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट्स बुक लेके बैठे रहते हैं, मैं तो 3 घंटे पढ़ा था, ऐसा नहीं है। आपको जितने घंटे बैठना है आपको उतने अच्छे से पढ़ना है। उसके लिए आपकी बॉडी का फ्रेश होना ज़रूरी है, आपकी बॉडी का फिट होना ज़रूरी है, तो आपका माइंड अच्छे से काम ज़रूर करेगा, ठीक है। तो ये कुछ टिप्स हैं मेरी आपके लिए जिससे आप मैक्सिमम मार्क्स ले सकते हो बहुत कम टाइम में, और ये आपका स्टडी प्लान रहना चाहिए अगर आप मैक्सिमम स्कोर करना चाहते हो तो।
और इस वक्त पे आप कॉम्प्लेक्स क्वेश्चंस बिल्कुल मत कीजिए, कंफ्यूज मत होइए, अफेक्टिव स्टडी कीजिए, फिट रहिए, हेल्दी रहिए और इस तरीके से ही शैविक केमिस्ट्री क्लासेस के साथ बने रहिए। आज के लिए वीडियो में इतना ही। I hope आपको ये टिप्स अच्छी लगी होंगी और आप इनको फॉलो करके नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको ये टिप्स कैसी लगी और आप इनको फॉलो करके आपको रिजल्ट्स किस तरीके से मिल रहे हैं। एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगी, इंस्टाग्राम पे do follow me on Instagram. Instagram पे बहुत कुछ है आपके लिए, सैम्पल पेपर्स, जेईई मेन के, बोर्ड के previous years sample papers, everything is available on my Instagram. तो do follow me on Instagram. My Instagram handle is below in the link. And तब तक के लिए ध्यान रखिए। All the very very best to all my students.